एक समेलन जहाँ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी गए तो वहाँ पर जब चीन के राश्पती शी जिन पिंग से मुलाकात हुई तो पूरे दुनिया ने देख लिया कि भारत का दम कितना बड़ा है क्योंकि एलेसी पर भारत और चीन के बीच जो विवाद 2020 से चल रहा था व अगर संबंदों को अच्छा रखना है तो फिर साथ मिलकर चलना पड़ेगा उसमें कहीं भी कोई चालबाजी नहीं होनी चाहिए यह बहुत क्लियर मेसेज चीन को था क्योंकि हमने देखा था कि कैसे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के बिग संबिलन में रवाना होने से पहले ही वो रास्ता इस पश्ट हो गया था लेकिन भारत ने भी बता दिया है कि वो चहता क्या है एक रिपोर्ट दिखाते है पांच साल बाद मोदी जिन्पिंग की सीधी बाद पचास मिनट तक मुलाकार क्या हुई बाद क्या फिर दोस्त वनेंगे भारत और चीन नवंबर 2019 की वो तारीख थी प्राजील वो जगे थी जब प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी और शी जिन्पिंग की मुलाकात हुई थी और ठीक उसके पंस साल बाद रूस के गजान में तोनों नेताओं के बीच दोपक्षी बैठक हुई जो कई माइनों में खास थी बैठक में कई एहम मुद्दों पर चर्चा हुई जिसमें खास तोर पर बॉडर पर शांतियों बनाया रखने की बात रही शे जिन्पिंग से मुलाकात के बाद प्ये मोदी ने कहा कि हमारी मुलाकात पांस साल बाद हो रही है हम बॉडर पर बनी सहमती का स्वागत करते हैं और सबसे बड़ी बात कि एक दूसरे का सम्मान होना चाहिए आप से मिलकर खुशी है और जैसा आपने कहा पांच साल के बाद हमारी फॉर्मल मिटिंग हो रही है सीमा पार पिछले चार वर्षों में उत्पन्न हुए मुद्दों पर बनी सहमती का हम स्वागत करते हैं सीमा पर शांती और स्थीरता बनाए रखना हमारी प्रात्फिकता रहनी चाहिए तुमाई दूसरी तरफ चीन के राश्पतेशी जिनपिंग ने कहा दोनों पक्षों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा संबाद और सहयोग करना अपने मत बेदों और आयस सहमतियों को जित रूप से संभालना और एक दूसरे के विकास आकांग्षाओं को पूरा करने में साहता करना महतरपूर है साथ ही जिनपिंग ने कहा दोनों पक्षों के लिए ये भी महतरपूर है प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी का रूस दौरा और चीन के राश्पती शे जिनपिंग से मलवकात के अपने माइने है जिसको लेकर अब शायद सीमाओं पर शान्ती कायम रहने की उमीद जटाई जा रही है इससे पहले भारत और चीन के बीच पुर्वी लद्दाग के एलेसी पर पेट्रोलिंग को लेकर समझोते पर सहमती बनी थी और अब सीमा विवात को सुलजानी के लिए दोनों देशों के विशेष प्रतिनिती जल्दी बैटक करेंगे इसमें भारत के तरफ से एनसे अजीट जोबाल और चीन की तरफ से विदेश मंतरी बांग ये होंगे लेकिन ऐसे में सवाल ये है कि क्या फिर भारत और चीन दोस्त बनेंगे और उससे भी वड़ा सवाल ये कि दोस्त चीन कितना भरोसे मंद साबित होगा विरो रिपोर्ट रिपब्लिक भारत बनने से भी टेंशन में है पाकिस्तान और इसलिए कोशिशे है कि वहाँ पर एक की बाद एक आतंकी वारदातों को अंजाम दिया जाए दुनिया की नजर में कश्मीर को अशांद करने की ये कोशिशे है पाकिस्तान की ओर से की जा रही है दूसरे प्रदेशों के लोगों को जम्मु कश्मीर से दूर करने की चाहते है और इसलिए गैर कश्मीरियों को लगतार टागेट किया जा रहा है और एक के बाद एक यह हमले इसो इशारा कर रहे है कि पाकिस्तान कैसे आइस्थिर और अश्यान करना चाहता है जमू कश्मीर को और अब आपको बताएंगे कि आखर क्यूं गंदी बाद की फास में एक ता कपूर के गले में ये फास पड़ गई है किस तरीके से पुरा मामला है रेपोर्ट के जरी आपको दिखाएंगे लेकिन सबस पहले इसको लेकर कि क्या जानकारी वो भी आपको देखें तो देखें लगातार मुश्किले जो है एक ता कपूर की बढ़ती भी नज़र आ रही है गंदी बाद की जो फास है उनके गले पड़ चुकी है इस बीच एक बड़ी खाबर सामने आ रही है एक बड़ी कपर बता दे यहाँ पर अशलील कंटेंट मामले में आज एकता कपूर की पेशी मुंबाई यहाँ पर देखें किस तरीके से आज होने वाली है मुंबाई पुलिस के सामने आज पेशी एकता कपूर की तो अशलील कंटेंट को लेकर के एकता कपूर की खिलाफ फॉक्सोड की धाराएं इसमें शामिल है और इससे पहले भी मॉंबई पुलिस ने एक्ता और उनकी माता से पुछताज की थी और अब एक बार फिर से आज मॉंबई में पुलिस के सामने उनकी पेशी मॉंबई पुलिस लगातार सवाल जिवाब करेंगे तो एक्ता कपूर जो बॉलिवोड और टीवी सीरियल्स की प्रेडियूसर है एक्ता कपूर और उनकी मा शोगा पुचोबा कपूर के खिलाफ पॉसको आड़ के तहट केस दर्ज हुआ है केस OTT, प्लाटफॉर्म, और बाला जी की वेब सीरीज गंदी बात के सीजन 6 से जुड़ा हुआ है आज एक्ता और उनकी मा से पुलिस दोबारा पूश्टाच करेगी और क्या एक्ता कपूर उन जवाबों को सामना कर पाएंगी ये देखने वाली बात होगी एक रिपोर्ट दिखाते है कानून के घेरे में टेलिवीजन कुई टीवी जगत का एक मश्यूर नाम जिसकी इंडस्ट्री में बोलती है तूटी लेकिन अब वो विवादों में घिरी है ठाने के चक्कर काट रही है जी हाँ हम बात कर रहे हैं एक्ता कपूर की सोप ओपेरा के कई शांदार हिट्स देने के बाद एक्ता ने ओटीटी का रुख किया ओटीटी में भी कई वेब सिरीज प्रोड्यूस किये लेकिन गंदी बात पर एक्ता फस गई एक्ता और उनकी मा शुभा कपूर के खिलाफ मुंबई पुलिस ने पॉसको एक्ट के तहत शिकायत दर्ज की है और आज फिर से दोनों को बोरी वली के MHB पुलिस ने पूच्टाच के लिए बुलाया एक्ता कपूर और उनकी मा शुभा कपूर के खिलाफ पुलिस ने बाल संग्रक्षन अधिनयम की धारा तेरा नाबालिक बच्चों के योन शोशन की धारा पंद्रा, सूचना प्रौधियोगी की अधिनयम 2067-A, बियनेस की धारा 295-A और अन्य धाराओं के तहत मामला दर्ज किया है दरेसल बोरी वाली इस्थित MHB पुलिस स्थाने में एक स्थाने नागरिक ने आल्ट बाला जी की पुर्व निर्माता, एक्ता और उनकी मा शुभा के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई है सिरीज के एक एपिसोड में पॉक्सो एक्ट की नियमों का उलंगन करने वाले कुछ सीन दिखाए गए थी इसके साथ ही वेब सिरीज में सिग्रेट के विग्यापन का इस्तिमाल करते हुए महापुरुशों और संतों का पमान किया गया इसकी वजह से शिकायत करता की भावनाओं को ठेस भी पहुँची हालाकि एक्टा कपूर की आल्ट बालाजी टेली फिल्म लिमिटेड ने एक बयान जारी कर आरोपों का खंडन किया उनकी तरफ से कहा गया कि वैब सीरिस गंदी बात में पॉक्सो अधिनियम सहिट सभी कानूनों का पूरी तरह से पालन क्या गया है और नाबालिगों को आपति जनक तरीके से नहीं दिखाय गया है बयान में ये भी कहा गया है कि शोभा और एकता कंपनी के दिन परति दिन के कामकाज में शामिल नहीं है और कंटेंट की रणनी दी अलग-अलग तीमें बनाती है ये पहला मौका नहीं है कि किसी विबाद को लेकर निर्माता एकता कपूर का नाम सुर्ख्यां बटो रहा हूँ इससे पहले उनकी वेब सीरिस क्रिपल एक्स को लेकर भी मामला कोर्ट तक पहुचा था प्योरो रिपोर्ट रिपब्लिक भारा